Bollywood की हर खबर के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन और जुड़े रहिए व्हाट्सअप बॉलीवुड के साथ।
हेलो एवरीवन, मैं हूं श्रेया और आप देख रहे हैं WhatsApp Bollywood. Bigg Boss season fourteen के घर से बिना ऑडियंस वोट के बाहर आने वाले कंटेस्टेंट्स हैं Shehzad Deol. वेल, ये दूसरी बार हुआ है जब बिना किसी ऑडियंस के वोट के किसी कंटेस्टेंट को सीनियर के डिसीजन के बाद घर से बाहर कर दिया गया है। ऐसे में शहजाद अपने इविक्शन से बेहद ही डिसअपॉइंटेड हैं। इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने ये भी बताया कि उनकी जगह पे कौन से कंटेस्टेंट को Bigg Boss के घर से बाहर होना चाहिए था। इतना ही नहीं, शहजाद ने घर में सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट का नाम भी बताया है। आइए इस वीडियो में जानते हैं पूरी डिटेल।
सारा गुरपाल को सीनियर्स द्वारा शो से निकाले जाने के एक वीक के बाद शहजाद को भी घर से निकाल दिया गया है। शहजाद Bigg Boss के शो के कॉन्सेप्ट में बदलाव से डिसअपॉइंटेड हैं और ऑडियंस की जगह घर वालों को किसी कंटेस्टेंट को इविक्ट कर देने की ताकत को देना गलत मानते हैं। हिंदुस्तान टाइम्स को दिए एक इंटरव्यू में शहजाद ने बताया कि Bigg Boss के घर में रहने का उनका एक्सपीरियंस कैसा था और क्या उन्हें अपने एविक्शन की उम्मीद थी। इस पर उन्होंने कहा, ये एक अच्छा एक्सपीरियंस था, लेकिन एविक्शन शॉकिंग था। ये इतनी जल्दी नहीं होना चाहिए। आप एक शो में जाते हैं जिसमें उम्मीद की जाती है कि ऑडियंस का वोट होगा, लेकिन फिर आपको पता चलेगा कि कंटेस्टेंट को वोट करके किसी को भी एविक्ट करने का मौका मिलेगा। एक कंटेस्टेंट की अपनी प्लानिंग होती है, लेकिन ऐसे मामलों में चीजें दूसरे तरीके से चलती हैं। अगर ऑडियंस वोट कर रही होती तो मेरे एविक्शन का कोई सवाल ही नहीं था। आप पोल या वोटिंग करवा लो, आपको पता चल जाएगा। अगर घर वालों के डिसीजन पर एविक्शन होता तो मैं भी दोस्ती कर लेता और ग्रुप का हिस्सा होकर अलग गेम खेलता। शहजाद ने यह भी बताया कि कैसे वो इस डिसीजन पर निराश हैं। उन्होंने कहा, मैं दर्शकों पर भरोसा कर रहा था। मेरे एविक्शन से मेरी ऑडियंस मुझसे ज़्यादा डिसअपॉइंटेड है। मुझे एक टास्क करने की भी परमिशन नहीं थी। अगर मैंने परफॉर्म किया होता तो मुझे इविक्ट नहीं किया जाता। शहजाद ने कहा, मुझे कोई पछतावा नहीं होता अगर मैं टास्क में हार जाता, क्योंकि तब मेरी किस्मत मेरे हाथों में होती। आपने न तो मुझे अपनी किस्मत पर भरोसा करने दिया न ऑडियंस पर। मैं डिसअपॉइंटेड हूँ। शहजाद को लगता है कि जान कुमार सानू को उनसे पहले जाना चाहिए था। उन्होंने कहा, उनका यानी कि जान का व्यू पॉइंट आसानी से किसी और से प्रभावित हो जाता है। वो दिल के अच्छे हैं, लेकिन वो शो के लिए फिट नहीं है। उनके पास अपना खुद का व्यू नहीं है। जब भी वो अपनी बात सामने रखने की कोशिश करता है, वहां ये मुद्दा रेलेवेंस नहीं लगता।
Shehzad ने ये भी बताया कि उनके हिसाब से शो में अच्छा कौन खेल रहा है। उन्होंने कहा, जैस्मीन, क्योंकि वो रियल है और मुझे उनमें खुद की परछाई दिखाई देती है। वो एक कैरेक्टर नहीं निभा रही हैं, वो नकली दोस्ती करने की कोशिश नहीं कर रही हैं, केवल वही है जो खेल में रियल है।
वेल, क्या आपको लगता है कि शहजाद का इविक्ट होना डिजर्विंग था? कमेंट्स के जरिए हमें जरूर बताइए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए व्हाट्सअप बॉलीवुड।